नमस्कार दोस्तों, competition community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। FTR वीडियो सीरीज में इंडियन इकोनॉमी, भारत की अर्थव्यवस्था संबंधित प्रश्नों के संग्रह के साथ मैं हूं आकाश सिंह। इस वीडियो में हम मुद्रास्फीति, मुद्रा, मुद्रास्फीति के नियंत्रण और मौद्रिक नीति समिति संबंधित प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कुछ सामान्य जानकारी से और उसके बाद प्रश्नों को सॉल्व करना हम प्रारंभ करेंगे। इस टॉपिक पर जाने से पहले सबसे पहले हमें मुद्रा, मुद्रा आपूर्ति क्या होती है, तरलता क्या होती है, इन सारे शब्दों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो चलिए, जब भी हम ये शब्द सुनते हैं मुद्रा, मुद्रा का अर्थ क्या होता है, what do you mean by money, तो मनी या मुद्रा को कहा जाता है कि कोई भी चीज़ जो सभी प्रकार के वस्तु और सेवाओं के बदले में स्वीकार की जाए उसे हम मुद्रा कहते हैं। Anything that is generally accepted for the payment of goods and services is called money. तो जब आपने मनी या मुद्रा शब्द समझ लिया तब यहाँ पर विभिन्न प्रकार के मुद्राओं के बारे में भी आप जान लें कि जब आपसे बोला जाएगा कि what do you mean by metal money या फिर धातु मुद्रा से आप क्या समझते हैं, तब हम कहेंगे कॉइन्स। ठीक उसी प्रकार से अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पत्र मुद्रा या फिर पेपर मनी का क्या अर्थ होता है, तब आपके पास में जो नोट्स होते हैं और जो चेक्स होते हैं, डिमांड ड्राफ्ट्स होते हैं, ये सारे पेपर मनी की श्रेणी में आते हैं। अब इन दोनों ही उदाहरण पर अगर आप देखें तो इन सारे जो हमने एग्जाम्पल्स देखे हैं इनके सहारे आप गुड्स एंड सर्विसेज ले सकते हैं या फिर पेमेंट के तौर पर ये स्वीकार कर लिए जाते हैं। मेटल मनी, पेपर मनी के बाद जब आपसे प्लास्टिक मनी के बारे में पूछा जाए तो प्लास्टिक मनी के तौर पर अभी आप कह सकते हैं कि जो डेबिट कार्ड होते हैं, क्रेडिट कार्ड होते हैं, ये प्लास्टिक मनी के श्रेणी में आते हैं। अभी हाल ही में एक वर्चुअल मनी भी आप सुन रहे होंगे जिसे आप छू और देख नहीं सकते, लेकिन वस्तु और सेवाओं के बदले स्वीकार की जा रही है, जिसे आप कहते हैं बिटकॉइन। तो ये हो गए वो अलग-अलग प्रकार के मुद्रा। अब जब भी आप ये मुद्रा समझ लें तो आप ध्यान रखें कि मुद्रा कहने का तात्पर्य सिर्फ सिक्के या फिर आपकी जेब में रखे हुए नोटों से नहीं है। मुद्रा का अर्थ होता है कि कोई भी चीज़ जो वस्तु और सेवाओं के बदले में स्वीकार कर ली जाए उसे आप मुद्रा कहेंगे। मुद्रा जान लेने के बाद, उसके प्रकार, उसके उदाहरण समझ लेने के बाद अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण शब्दावली पर हम अपना ध्यान केंद्रित करते हैं और वह है मुद्रा आपूर्ति या फिर what do you mean by money supply. मुद्रा आपूर्ति का अर्थ होता है एक निश्चित समय अवधि पर किसी भी अर्थव्यवस्था पर चलन के लिए उपलब्ध मुद्राओं की कुल मात्रा को हम उस अर्थव्यवस्था की मुद्रा आपूर्ति कहते हैं। अगर आप इसे इंग्लिश में कहें तो it refers to the total quantity of money in active circulation in any specific economy in any specific period of time. इसे हम मुद्रा आपूर्ति कहेंगे। अब इस परिभाषा पर अगर आप ध्यान दें तो हमने कुछ चीज़ों पर बात की और वो बात किया हमने कुल मात्रा या फिर टोटल मनी पर।
अब ये कुल मात्रा को अगर आप वर्गों में विभाजित करें तो दो प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक तो आपके पास में उपलब्ध आपके जेबों में रखे हुए पैसे, जिसमें आप कॉइन्स, सिक्के या फिर नोट्स या फिर पेपर मनी आप रख सकते हैं। और अगर आप दूसरे मात्रा के वर्ग पर जाए तो वह हो जाएंगे जमाएं। लोगों के पास में पैसे और बैंकों के पास में रखे हुए पैसे, टोटल मनी की यहाँ पर व्याख्या कर रहा है जो हमने डेफिनेशन पर चर्चा किया। जब आप इस डिपॉजिट्स पर जाते हैं, जमाओं पर जाते हैं, तब हम इसे दो प्रकार से विभाजित करते हैं। एक डिपॉजिट होता है मांग डिपॉजिट या फिर डिमांड डिपॉजिट, मांग जमाएं, और दूसरा होता है सावधि डिपॉजिट या फिर टाइम डिपॉजिट। ये दो प्रकार के डिपॉजिट्स आप देखते होंगे। अब इस पर भी अगर आप जाएं उदाहरण के तौर पर, तो मांग डिपॉजिट्स पर आप करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट को देख सकते हैं, और सावधि जमाओं पर आप देख सकते हैं फिक्स डिपॉजिट। अब इन दोनों के विशेषताओं पर जरा हम चर्चा कर लें तो मांग जमाओं के बारे में ये कहा जाता है कि मांग जमा ऐसे जमा होंगे, इनके नाम से ही इसकी व्याख्या प्रदर्शित होती है। वह यह होती है कि जब भी ऐसे जमा जो जमाकर्ता के मांग पर उसे उपलब्ध करवा दिया जाए या फिर जब उसकी इच्छा हो वो इस राशि को निकाल ले, तो वह मांग जमाओं की श्रेणी में आता है। जैसे कि अगर सेविंग अकाउंट देखा जाए तो जब हमें इसकी ज़रूरत होती है, हम बैंकों पास जाते हैं या फिर हम एटीएम पर जाते हैं और हम इस अकाउंट से अपनी मनी विड्रॉ कर लेते हैं। मतलब आवश्यकता और मांग के आधार पर यहाँ से राशि निकाली जा सकती है। लेकिन जब आप सावधि जमा टाइम डिपॉजिट पर जाएंगे तो यहाँ पर इतनी सरलता से आप अपने पैसे नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि जब यह राशि बैंकों में जमा की जा रही है तो कुछ एक फिक्स टाइम तक की जा रही है। मान लीजिए 10 साल के लिए फिक्स डिपॉजिट किया गया तो 10 साल के पहले तक आप इस राशि को नहीं निकाल पाएंगे। अगर आपने निकाला तो कुछ आपको दंड या पेनल्टी भी झेलना पड़ेगा। तो ये हो गया दो प्रकार के इसकी विशेषता जो इसके नाम से सीधे तौर पर समझ में आ रही है। तो जब भी टोटल मनी के बारे में आपसे पूछा जाए तो टोटल मनी आप समझ लें कि कुल मात्रा जो कॉइन्स और नोट्स होंगे और बैंकों में जमाए होंगे। अब इस चीज़ को समझने के बाद, कुल मात्राओं को समझने के बाद एक और महत्वपूर्ण शब्द को हमें समझना होगा और वह होगा मुद्रा की तरलता या liquidity of money. Liquidity of money या फिर मुद्रा की तरलता से हम यह आशा निकालते हैं कि ये मुद्रा के बहाव को परिभाषित कर रहा होगा। जब हम कहेंगे कि कोई एक मुद्रा, एक पर्टिकुलर मुद्रा बहुत ज़्यादा तरल है, अर्थात बहुत ही आसानी से इसका बहाव हम देख सकते हैं। बहाव का अर्थ यह है कि इसके इस्तेमाल से हम बहुत ईजिली ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो तरलता या लिक्विडिटी का अर्थ ये होता है कि किसी भी मुद्रा की जो डिग्री ऑफ यूसेज है कि कितनी आसानी से वह इस्तेमाल हो, वो उसकी तरलता को परिभाषित करता है। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर आपके पास में ये तीन प्रकार की मुद्राएं दिख रही हैं तो सबसे ज़्यादा जो तरल आपको मुद्रा देखने को मिलेगा वह दिखेगा कॉइन्स और नोट्स।
देखिए, जब भी हम कोई एक वस्तु खरीदें और सबसे आसानी से अगर हमारे पास कैश हो, सिक्के हों, तो उसके इस्तेमाल से हम ये वस्तु खरीद सकते हैं। मान लेते हैं कि अगर हमारे पास ये नहीं है और उसके बाद अगर हम वस्तु खरीदने गए हैं तो हो सकता है फॉर एग्जांपल हमने डेबिट कार्ड का इस्तेमाल किया, तो डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करने के लिए उतनी आसानी से आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे जितना कॉइन्स और नोट्स को आपने कर दिया। डेबिट कार्ड के प्रयोग करने के लिए जहां पर भी जिस पॉइंट ऑफ सेल पर आप खड़े हैं वहां पर वो स्वाइप मशीन होनी चाहिए जहां पर आप इसके इस्तेमाल से इस वस्तु को खरीद ले। नेटवर्क का कनेक्शन भी होना चाहिए, अर्थात इसके बहाव पर, इस डिमांड डिपॉजिट के बहाव पर थोड़ी कम तरलता दिख रही है, थोड़ा कम बहाव दिख रहा है तुलनात्मक रूप से इस कॉइन्स और नोट्स वाले पे मुद्रा से। फिर उसके बाद अगर आप सावधि जमा पर देखें तो यह राशि पर, इस मुद्रा पर आपको तरलता और कम दिखेगी क्योंकि एक पर्टिकुलर टाइम तक के लिए फिक्स्ड है। तो अगर तरलता के तौर पर इन सभी को अरेंज करना हो तो सबसे आसानी से आप इसके माध्यम से भुगतान कर सकते हैं, इसलिए ये सबसे ज़्यादा तरल है। फिर उसके बाद आप मांग जमाओं से भुगतान कर सकते हैं, फिर ये आ गया तरलता की श्रेणी में, और अंतिम तरलता की श्रेणी में सावधि जमा वाली मुद्रा आएगी क्योंकि इसके प्रयोग आपके लिए थोड़े से जटिल होंगे। तो ये हो गया तरलता। तो हमने अभी तक यह देखा कि मुद्रा होता क्या है, उसके उदाहरण, और उसके बाद कुल मात्रा को देखते हुए मुद्रा आपूर्ति समझा, और उसके बाद हमने समझा कि तरलता क्या होती है। तो चलिए इस सामान्य जानकारी के साथ अब हम प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित तरल परिसंपत्तियों पर विचार करें, लिक्विड एसेट्स पर। पहला है बैंकों के पास मांग जमा, बैंकों के पास सावधिक जमा, बैंकों के पास बचत जमा, और फिर चौथा है करेंसी। तो हमें अरेंज करना है घटते हुए क्रम पर कि कौन सा ये जो क्रम है ये सही क्रम बनाता है जब हम अधिक तरलता वाले को पहले चुने और उसके बाद तरलता की यहाँ पर जो क्रम होगी घटते हुए हमको चुनना है। तो इस जानकारी के आधार पर अगर आप इस प्रश्न पर जाएं तो सबसे ज़्यादा तरल आपको करेंसी यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसे हमने नोट्स और कॉइन्स कहा। तो चौथा वाला जो हमारा यहाँ पर लिक्विड एसेट है वो सबसे पहली श्रेणी में होना चाहिए, अर्थात ऑप्शन ए और ऑप्शन सी ऑटोमेटिकली यहाँ से हट जाता है, बच जाता है ऑप्शन बी और ऑप्शन डी। अब उसके बाद हम आते हैं अगली तरलता पर। तो हमने जैसा यहाँ पर देखा कि करेंसी के बाद अगली जो यहाँ पर तरलता होगी वह होगी मांग जमाओं की। मांग जमाओं की तरलता हमें दिखती है वन, तो ऑप्शन डी पर हमको मिल जाता है चार, फिर एक, और तीसरा हम पहुंच जाते हैं बैंकों के पास बचत जमा। तो मांग जमाओं की एक, एक हिस्से पर आप बचत जमा भी देख रहे होंगे, तो ये भी आपका तरल होगा, और सबसे अतरल वाला जो भाग होगा वो सावधिक जमाएं होगा, अर्थात सावधिक जमाएं हमें टू पर दिख रहा है। तो इस तरलता के घटते हुए क्रम को अगर चुनना हुआ और सही ऑप्शन पर जाना हुआ तो हमें सही ऑप्शन मिलता है ऑप्शन डी पर। तो चलिए इस प्रश्न के बाद अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है निम्नलिखित पर विचार कीजिए।
यहाँ पर तीन कंपोनेंट दिए गए हैं, जनता के पास मुद्रा, बैंकों के पास मांग जमा, बैंकों के पास समय जमा, और प्रश्न पूछा गया है कि इनमें से कौन से भारत में व्यापक धन अर्थात ब्रॉड मनी एम थ्री में शामिल है और हमें सही ऑप्शन चुनना है। अब यहाँ पर बात आ जाती है एम थ्री की, तो चलिए सबसे पहले तो यही जान लेते हैं कि एम थ्री होता क्या है। जब हमने मुद्रा समझ लिया, उसके उदाहरण समझ लिए, तरलता समझ ली, तो अगला जो हमें जानकारी होनी चाहिए वो होती है कि मुद्रा आपूर्ति के विभिन्न प्रकार कौन से होते हैं, जिसमें हम M one, M two, M three और एम फोर देखते हैं। तो चलिए जल्दी से हम देख लेते हैं कि ये M one, M two, M three, M four होते क्या हैं। चलिए अब हम आते हैं इस मुद्रा आपूर्ति के विभिन्न प्रकार पर या मापन पर। तो यह टॉपिक इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको मुद्रा आपूर्ति के मापन की जानकारी होनी चाहिए। हमने कुल मात्राओं को जब हमने देखा कि करेंसी लोगों के पास में और बैंकों की जमाओं को हमने कुल मात्रा कहा, तब हम यहाँ पर उसके और कुछ वर्ग यहाँ पर देख लेते हैं, जिसमें सबसे पहले हम देखते हैं एम वन। एम वन क्या कहता है कि लोगों के पास में जो करेंसी होगा, करेंसी विद पीपल, या फिर लोगों के पास में जो नोट और सिक्के आप देख रहे हैं इसको, और साथ ही साथ जो बैंकों की मांग जमा है या फिर डिमांड डिपॉजिट है। अब जब हमने उन कुल मात्राओं में सिर्फ इन दोनों मात्रा को यहाँ पर रखा हुआ है, तब यह मात्रा हमें एम वन पर प्रदर्शित होते हुए दिखेगी। अर्थात जब भी आप मुद्रा आपूर्ति की मापन को कर, मापन देखें तो एम वन किसे दर्शाएगा, तो एम वन कुल मात्राओं में से कुछ मात्राओं को ही दर्शा रहा है, अर्थात करेंसी विद पीपल और बैंकों की मांग जमाएँ। कौन से बैंकों की, तो वाणिज्यिक या कॉमर्शियल बैंकों की। अब बात यह आती है कि जब हमने एम वन देख लिया, एम वन को ही एक और नाम से यहाँ संबोधित किया जाता है नैरो मनी, जिसे आप संकीर्ण मुद्रा के नाम से भी जानते हैं। अब यह नैरो मनी क्या होता है, तो इसे जानने के लिए हम मात्राओं पर थोड़ा और नज़र डालते हैं। जब भी बैंकों के हम मुद्राओं पर देखें, जमाओं पर देखें, तो मांग जमा और सावधि जमा हमें देखने को मिलती हैं, लेकिन बैंकिंग सेक्टर पर जो सावधि जमाएं होती हैं इन राशियों की मात्रा बहुत ज़्यादा होगी, तुलनात्मक रूप से डिमांड डिपॉजिट की मात्रा थोड़ी सी कम होगी, क्योंकि डिमांड डिपॉजिट जितनी आसानी से वहाँ पर निकलते हैं राशि, जमा भी ज़्यादा होता है, निकलता भी रहता है। लेकिन टाइम डिपॉजिट पर जब आप नज़र डालें तो वहाँ पर मात्रा आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो इस आधार पर अगर आप देखें तो एम वन एक बहुत बड़ी मात्रा को अभी इसमें सम्मिलित नहीं किया है, और वह मात्रा है सावधि मात्रा। तो सिर्फ और सिर्फ मांग या फिर डिमांड डिपॉजिट को यहाँ पर इसने कंसिडर किया है। लगभग दस गुना का अंतर होता है डिमांड और टाइम डिपॉजिट पर। तो जब बहुत ही कम मात्राओं को ये परिभाषित कर रहा है एम वन, तो एक प्रकार से आप कर सकते हैं कि टोटल मनी की या टोटल क्वांटिटी की बहुत ही नैरो डेफिनेशन एम वन पर देखने को मिल रही है, इसलिए यह नैरो मनी भी कहा जाता है इसे। उसके बाद अब हम आते हैं एम टू पर। एम टू कहता है कि एम वन की कुल मात्रा को जोड़ना है और साथ ही साथ अब इसमें पोस्ट ऑफिस की डिमांड डिपॉजिट को यहाँ पर कंसिडर करना है। देखिए, ये जो डिमांड डिपॉजिट था ये कॉमर्शियल बैंक का था और यहाँ पर जो डिमांड डिपॉजिट यहाँ पर सम्मिलित किया गया है यह पोस्ट ऑफिस के किया गया है। अब इस तौर पर अगर आप देखें तो M2 को भी नैरो मनी कह दिया जाता है क्योंकि अभी भी एक बहुत बड़ी राशि को M2 ने परिभाषित नहीं किया है। लेकिन अब जब ये दो मुद्राओं को हमने समझ लिया तब इन दोनों मुद्राओं को हम तरलता के आधार पर भी अरेंज करते हैं। हम यह देखते हैं कि अगर मात्रा के आधार पर हम जाएं, क्वांटिटी के आधार पर जाएं, तो बेशक बेशक M1 कम दिखता है M2 से, लेकिन अगर हम तरलता के आधार पर जाएं तो M1 की तरलता M2 की तरलता से ज़्यादा होगी। और ऐसा क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं कि M1 पर डिमांड डिपॉजिट है जो बहुत ही तरल है, पोस्ट ऑफिस में भी डिमांड डिपॉजिट है, लेकिन जितनी आसानी से या जितनी तरलता वाणिज्यिक बैंकों की डिमांड डिपॉजिट होती है उतनी तरलता पोस्ट ऑफिस की डिमांड डिपॉजिट नहीं होती। इन पोस्ट ऑफिस में जमा या फिर मांग जमाओं को निकालने के लिए भी आपको बहुत सारे नियम और शर्तों का पालन करना पड़ता है और यह M2 को अतरल बना देती है तुलनात्मक रूप से M1 के। अब हम आते हैं एक दूसरे टर्म पर जिसे हम कहते हैं M3। M3 कहता है कि M1 की कुल राशि प्लस यहाँ पर कॉमर्शियल बैंकों की सावधि जमाएं या फिर टाइम डिपॉजिट को भी सम्मिलित करना है। अब आप देख रहे होंगे कि M1 की कुल राशि अर्थात करेंसी विद पीपल, लोगों के पास की मुद्रा और डिमांड डिपॉजिट तो है कॉमर्शियल बैंकों की, लेकिन अब कॉमर्शियल बैंकों की, वाणिज्यिक बैंकों की डिमांड डिपॉजिट भी इसमें सम्मिलित कर दी गई है। और इस आधार पर अगर आप कहें तो अब यह नैरो मनी नहीं कहलाएगा, अब यह ब्रॉड मनी कहलाएगा, क्योंकि एक बहुत बड़ी मात्रा को यह M3 परिभाषित कर रहा है। अब मात्रा के आधार पर अगर हम जाएं तो हमें M3 M2 से ज़्यादा दिखेगा, लेकिन तरलता के आधार पर अगर हम पहुंचे तो M2 से भी कम M3 मिल जाता है, क्योंकि टाइम डिपॉजिट इसमें सम्मिलित हो चुका है। एक अंतिम आप मापन और जान लें और वह हो जाएगा M4। M4 को कहा जाता है कि आप M3 को पूरा कंसिडर कर लें और पोस्ट ऑफिस की टाइम डिपॉजिट भी आप यहां पर जोड़ लें। तो इस तरीके से आप समझ गए होंगे कि M3 से ज़्यादा क्वांटिटी M4 पर दिखेगी और तरलता के आधार पर M4 सबसे अतरल हमें मुद्रा का मापन देखने को मिलेगा। तो ये हो गया आपका वह जानकारी, इसके आधार पर आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है और इस जानकारी के आधार पर हम इस प्रश्न का उत्तर खोजते हैं। प्रश्न है इनमें से कौन से भारत के व्यापक धन एम, एम थ्री में शामिल है? तो हम यहाँ पर देखते हैं एम थ्री पर क्या शामिल है, एम वन और टाइम डिपॉजिट। एम वन पर क्या क्या था? तो करेंसी विद पीपल मतलब जनता के पास की मुद्रा, और था बैंकों के पास में मांग जमाएं। ये घटक एक और घटक दो एम थ्री का हिस्सा बन चुके। अब हम आते हैं कंपोनेंट थ्री पर। कंपोनेंट थ्री कहता है बैंकों के पास समय जमा या फिर टाइम डिपॉजिट, और वह भी हमें दिख रहा है एम थ्री पर। तो इस प्रकार से सही ऑप्शन हो जाता है हमारा ऑप्शन डी, एक, दो और तीनों ही एम थ्री को परिभाषित कर रहे हैं। इस प्रश्न के बाद अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक तरल परिसंपत्ति है, और सही ऑप्शन पर दिखता है हमें मुद्रा। चलिए इस प्रश्न के बाद अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है विदेशी मुद्रा जिसमें त्वरित प्रवास की प्रवृत्ति होती है कहलाती है, तो सही ऑप्शन है गर्म मुद्रा या फिर हॉट मनी। क्या होती है हॉट मनी? आप इसे डॉलर के एग्जाम्पल पर भी समझ सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि अभी भारत में ब्याज दर काफ़ी अच्छा चल रहे हैं, तो जो विदेशी निवेशक होंगे वह डॉलर को भारत में निवेश करेंगे, डॉलर का निवेश करेंगे। अब मान लेते हैं कि भारत में उन्हें अधिक लाभ नहीं मिल पा रहा है और किसी और अर्थव्यवस्था पर उन्हें ऊंचे ब्याज दर का लाभ दिखता है, तो वो अचानक से अपनी सारी मनी को निकालकर उस अर्थव्यवस्था पर चले जाएंगे जहां पर उन्हें ऊंचे ब्याज दर का लाभ दिख रहा होगा। इस प्रकार की इसकी प्रवृत्ति के कारण अचानक से इस मनी के फ्लो हो जाने के कारण अर्थव्यवस्थाओं को कभी-कभी नकारात्मकता और सकारात्मकता दोनों ही झेलनी पड़ती है। तो हॉट मनी आप कह सकते हैं कि इसमें त्वरित प्रवास की प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा होती है, या फिर जिस मुद्रा पर त्वरित प्रवास की प्रवृत्ति होती है उसे हम हॉट मनी कहते हैं। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है मुद्रास्फीति के कारण, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इस क्वेश्चन के साथ ही हम कुछ मुद्रास्फीति संबंधित क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे और यह प्रयास करेंगे कि मुद्रास्फीति संबंधित क्वेश्चन के साथ साथ आपके कुछ कंसेप्ट भी क्लियर हो सकें। तो चलिए पहले मुद्रास्फीति के कुछ कंसेप्ट ही देख लेते हैं। मुद्रास्फीति को ही इंग्लिश में कह दिया जाता है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन को अगर परिभाषित किया जाए तो वस्तुओं की कीमत में वृद्धि, कीमत में वृद्धि और साथ ही मुद्रा की परचेजिंग पावर में कमी, परचेजिंग पावर अर्थात हिंदी में आप इसे कह देते हैं क्रय क्षमता या क्रय शक्ति। मुद्रास्फीति परिभाषित होता है इन दो टर्म से, अगर वस्तुओं की कीमत में वृद्धि हो या मुद्रा की क्रय शक्ति में गिरावट हो तो उसे हम मुद्रास्फीति कहते हैं। उदाहरण के तौर पर आप समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए अगर पाँच रुपए पर पाँच एक्लेयर्स चॉकलेट अगर आपको मिल रहे हैं और इस समय पर आप ऐसा करें कि मुद्रास्फीति का प्रभाव देखना है तो मुद्रास्फीति का प्रभाव आपको दिखेगा कि पाँच रुपए पर अब चार एक्लेयर्स मिल रहे हैं। इसका क्या अर्थ हुआ? तो इसका यह अर्थ ये हुआ कि जो एक्लेयर्स की कीमत थी वह बढ़ गई। पहले पाँच एक्लेयर्स पाँच रुपए पर मिल जा रहा था, अब पाँच एक्लेयर्स खरीदने के लिए और यहाँ पर कीमत अदा करनी होगी। ये हो गया वस्तुओं की कीमत में वृद्धि की बात। अब हम बात करते हैं क्रय शक्ति पर बात, तो आप देख सकते हैं कि पाँच रुपए की क्रय शक्ति पहले पाँच एक्लेयर्स के बराबर थी, अब वह पाँच रुपए की क्रय शक्ति चार एक्लेयर्स के बराबर हो गई। इस उदाहरण से इस डेफिनेशन को आप आसानी से समझ सकते हैं। अब अगला जो बात आता है वह यह है कि मुद्रास्फीति समझने के बाद मन में प्रश्न उठता है कि क्या मुद्रास्फीति अर्थव्यवस्था पर हमेशा बनी रहती है?
तो कुछ अपवाद स्वरूप वर्षों को छोड़कर अगर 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 हम एक दीर्घ अवधि पर देखें तो बेशक यह मुद्रास्फीति बनी ही रहती है। अर्थात हमेशा आपको दिखेगा कि वस्तुओं की कीमत में वृद्धि होती जा रही है और मुद्रा की क्रय शक्ति गिरते जा रही है। आप इसे महंगाई से कंफ्यूज ना करेंगे। मुद्रास्फीति एक व्यापक डेफिनेशन है, एक व्यापक अवधारणा है जो पूरे अर्थव्यवस्था को यहाँ पर परिभाषित करता है। महंगा और सस्ता शब्द जो है वो किसी एक वस्तु पर ही बात करता है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई एक वस्तु है वह महंगा हो गया, दूसरा वस्तु सस्ता हो गया, फिर एक और वस्तु आया ये भी महंगा हो गया, कोई और वस्तु हुआ ये सस्ता हो गया। तो किसी एक वस्तु की कीमत पर बढ़ना घटना वो महंगा और सस्ता शब्द से आप परिभाषित करें। लेकिन जब हम इन सारे ही वस्तुओं की कीमत की वृद्धि या फिर कमी को अगर देखें तो हमेशा हमें रिजल्टेंट में हमें अपवर्ड साइड का एरो मिलेगा, अर्थात जब रिजल्टेंट निकालेंगे तो वस्तुओं की कीमत बढ़ती हुई ही दिखेगी। अब मन में यह सवाल आता है कि इस निष्कर्ष तक हम पहुंचे कैसे, अर्थात ऐसा होता क्यों है? ऐसा होता इसलिए है, आय और डिमांड और उत्पादन के साथ ये संबंध स्थापित होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर लोगों के पास में मुद्रा ज़्यादा है, अगर उनकी आय ज़्यादा है तो बाज़ार में वह क्या करेंगे, डिमांड बनाएंगे। और अगर डिमांड बनाएंगे वस्तु और सेवाओं का तो वस्तुओं और सेवाओं की कीमत बढ़ेगी, क्योंकि अगर डिमांड है तो वैल्यू भी बढ़ने वाली है। अगर डिमांड बढ़ता है तो हम देखेंगे कि इन्फ्लेशन या मुद्रास्फीति होता है, क्योंकि अब वस्तु की कीमत बढ़ेगी। लेकिन डिमांड साथ में ही उत्पादन को भी आकर्षित करता है, क्योंकि अगर बाजार में उत्पादन होना है तो वह डिमांड के साथ ही होता है। अभी आप वर्तमान में देख भी रहे होंगे कि बाजार में, उपभोक्ता बाजार में या फिर कंजप्शन की डिमांड कम हो जाने के कारण हमारी जीडीपी वृद्धि दर लगातार कम होते जा रही है। और कल ही यहाँ पर आईएमएफ ने एक नए आंकड़े, चिंताजनक आंकड़े दर्शाए हैं। अब उत्पादन ही लोगों को रोजगार और लोगों की आय सुनिश्चित करेगा। अर्थात आप यहाँ पर यह समझ सकते हैं कि लोगों की आय और मुद्रास्फीति दोनों साथ में यहाँ पर बढ़ते हुए दिखेगी। आप उदाहरण के तौर पर, एक सामान्य जानकारी के तौर पर भी आप देख सकते हैं कि आज से 20-25 साल पहले अगर आप जाएं तो लोगों की मासिक जो वेतन हुआ करती थी वो 1200 से 1500 रुपये होती थी। लेकिन क्या वो गरीब होते थे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि उस समय वस्तुओं की जो कीमत हुआ करती थी वो भी मान लो 5 रुपए की कोई एक वस्तु मिल रही होती थी। ये एक बैलेंस बनाकर यहाँ पर चल रहा था। आज हम देखते हैं लोगों की आय बढ़ते हुए मासिक जो सैलरी होती है वो लगभग 50,000 के आसपास हो जाती है, लेकिन ये वस्तु जो 5 रुपए पर मिल रही थी अब वह 500 रुपए पर मिलने लगी। ये मुद्रास्फीति के प्रभाव के कारण ही होता है, जहां पर आय और मुद्रास्फीति की दर दोनों यहां पर बढ़ते रहती है। लेकिन ध्यान रखिएगा, मुद्रास्फीति स्वस्थ तभी होगी जब आय में जो वृद्धि है वह ज़्यादा हो जाएगी मुद्रास्फीति के वृद्धि दर से। अगर ये स्थिति स्थापित हुई है तब हमेशा मुद्रास्फीति एक सकारात्मक दिशा में अर्थव्यवस्था को अग्रसर करेगा, और अगर ये स्थिति विपरीत हो जाती है तब वह हमारे लिए चिंता का विषय होगा। एक दीर्घ अवधि पर हमेशा हमें ऐसा ही देखने को मिलेगा। कुछ समय पर कुछ बहुत विकट समस्या अगर अर्थव्यवस्था पर आ जाती है तो ये स्थिति परिवर्तित भी हो सकती है, लेकिन ये हमने एक दीर्घ अवधि पर कहा। तो आप इस सारे ही निष्कर्षों को एक ग्राफ में भी आप इसे शो कर सकते हैं और वह ग्राफ आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। चलिए, ये ग्राफ क्या है, तो इस ग्राफ पर अगर आप नज़र डालें तो इस एक्सिस पर हम वैल्यू लिख देते हैं, इस एक्सिस पर हम मात्रा या क्वांटिटी लिख देते हैं और इस एक्सिस पर हम लिख देते हैं कीमत या प्राइस। यह ग्राफ ये बताता है कि अगर वस्तुएं कांस्टेंट है या उत्पादन जो हुआ है वो कांस्टेंट है और लोगों की आय में अगर वृद्धि होती है, मात्रा में अगर वृद्धि होती है मुद्रा आपूर्ति की, तो मुद्रास्फीति होगा। कैसे? मान लेते हैं पॉइंट ए पर मात्रा है मुद्रा की और जब वह आगे बढ़ा तब मुद्रा की वैल्यू हमें हायर साइड पर देखने को मिल रही है पॉइंट ए वन पर, और इसी समय अगर आप वस्तुओं की कीमत पर जाएं पॉइंट ए टू पर तो ये लोअर साइड पर दिखेगा। जब मुद्रा की मात्रा हम बढ़ा देंगे, मान लीजिए पॉइंट बी पर ले गए, तो मुद्रा की जो वैल्यू होगी या जो उसकी क्रय शक्ति होगी वो थोड़ा लोअर साइड में आ जाएगी पॉइंट बी वन पर, और वस्तुओं की कीमत आपको हायर साइड पर आने को आते हुए देखने को मिलेगी। एक बहुत ही आसान उदाहरण पर हम इसे ले चलते हैं। मान लेते हैं कि जो उत्पादन हुआ है वस्तु का वो 60 किलो चावल का हुआ है। अब इस समय पर अगर आप देखें तो मान लेते हैं कि मुद्रा की मात्रा 600 रुपये है। 600 रुपये हो जाने के कारण यहाँ पर पॉइंट एट ऊपर कितने रुपए का वो चावल होगा, तो 600 से आप अगर 60 विभाजित करें तो आपको दिखेगा 10 रुपये प्रति किलोग्राम आपको उस चावल की कीमत दिखेगी। लेकिन अगर मुद्रा की मात्रा बढ़ाकर मैं डबल कर दूं, पॉइंट बी पर 1200 ले आऊं, और उस समय हमको दिखेगा कि इस मुद्रा की वैल्यू कम हो गई, क्रय शक्ति कम हो गई, और यहाँ पर हमें कीमत हायर साइड पर आते हुए दिखेगी। आप 1200 से अगर 60 को विभाजित कर दें तो आपको मिलेगा 20 रुपये प्रति किलोग्राम। ये स्थिति कब बनी? ये स्थिति तब बनती है जब उत्पादन कांस्टेंट हो, उत्पादन नहीं बढ़ा है लेकिन मुद्रा की आपूर्ति बढ़ जाती है, तो मुद्रा की क्रय शक्ति गिरेगी, जिसे हमने देखा वैल्यू गिरेगी, और वस्तुओं की कीमत में वृद्धि आएगी, जैसे 10 रुपए से यहाँ पर 20 रुपए का मामला हो चुका है। अब इसी चीज़ को हमने यहाँ पर बहुत ही आसान भाषा में समझाया था कि लोगों की आय अर्थात उनके पास में जो मुद्रा की आपूर्ति है अगर वो बढ़ जाए तो इन्फ्लेशन होता रहेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, सकारात्मक रिलेशन मुद्रास्फीति और आय का तब होगा जब आय की वृद्धि दर मुद्रास्फीति के वृद्धि दर से अधिक होगी।
बहुत ही फास्ट वे में आपको ये समझाने का प्रयास किया गया है। अगर आपको इसमें कुछ डाउट होता है तो आप वीडियो को और स्लो कर लें और पीछे जाकर देख लें, और उसके बाद भी अगर कुछ समझ में नहीं आता तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो मैं आपको उसमें रिप्लाई करके और भी आपके जो डाउट्स होंगे उसको क्लियर कर दूंगा। चलिए, इतनी सारी जानकारी के आधार पर अब हम आते हैं मुद्रास्फीति से संबंधित प्रश्न पर, और कहता है मुद्रास्फीति के कारण है। बहुत ही आसान अब ये प्रश्न दिख रहा है। मुद्रास्फीति के कारण है वस्तुओं का मूल्य बढ़ता है, जैसा हमने यहाँ परिभाषा पर देखा, और दूसरा यहाँ पर कहता है कि मुद्रा का मूल्य गिरता है, यह भी हमने परिभाषा में देखा। और इस प्रकार से हमारा सही ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन डी, उपरोक्त ए और बी। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है निम्न में से कौन मुद्रास्फीति से सर्वाधिक लाभ पाता है। अर्थात पहले जो हमारा प्रश्न का स्ट्रक्चर था वह था मुद्रास्फीति को समझने का। अब अगला जो प्रश्न है, यह जो प्रश्न है वह मुद्रास्फीति के प्रभाव पर संबंधित है। देखिए, प्रश्न ऐसा भी पूछा जा सकता है कि मुद्रास्फीति के विभिन्न अर्थव्यवस्था के जो क्षेत्र होंगे उसमें क्या प्रभाव पड़ता है। तो चलिए हम इस प्रश्न का उत्तर खोजें। हमने अभी तक देखा कि मुद्रास्फीति अर्थात कीमत में वृद्धि या क्रय शक्ति में गिरावट। अब इससे अगर हम लाभ देखें कि किसे लाभ होता है तो इसका सही ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन बी, ऋणी। ऐसा क्यों, जरा हम समझते हैं। मान लेते हैं कि कोई एक व्यक्ति है ए और कोई एक व्यक्ति है बी, और यह व्यक्ति है ऋणी, अर्थात इसने ऋण लिया है। अब ए ने मान लीजिए बी को यहाँ पर ऋण दिया हजार रुपए का, और ये कहा कि तुम मुझे दस प्रतिशत की ब्याज दर से राशि लौटाओगे। कब तक के लिए? पाँच सालों तक। अब जब हम पहले साल पर देखते हैं तो यह बी जो है वह सौ रुपये की ब्याज यहाँ पर लौटाता है। जब हम दूसरे साल पर पहुंचे तो फिर से सौ रुपये लौटाता है, और जब तीसरे पर पहुंचे तो हम फिर से देखते हैं सौ रुपये लौटाता है। इसी प्रकार से वो पाँच सालों तक अपने ब्याज अदायगी करता रहेगा। अब अगर आप देखें तो मुद्रास्फीति ने क्या कहा था? मुद्रास्फीति ने कहा था कि मुद्रा की क्रय शक्ति गिरते रहेगी, अर्थात पहले साल पे ये जो सौ रुपए की क्रय शक्ति थी, दूसरे साल पे इसकी क्रय शक्ति गिरी होगी, तीसरे साल पर और गिरी होगी, चौथे पर और, और पांचवें पर और इसकी क्रय शक्ति गिर रही होगी। मात्रा तो यहाँ पर सौ रुपए ही है, लेकिन साल दर साल मुद्रास्फीति के प्रभाव के कारण इसकी क्रय शक्ति यहाँ पर गिरते जा रही है। इस आधार पर आप ऋणी के पक्ष पर यह देख सकते हैं कि पहले साल इसने एक अच्छी क्रय शक्ति की राशि लौटाई थी ब्याज पर, दूसरे साल पर जो राशि लौटाई उसकी क्रय शक्ति गिर गई, और तीसरे साल पर उसकी क्रय शक्ति और गिर गई। अर्थात ऋणी को हर साल इस अपने ब्याज अदायगी पर कम भार उसे देखने को मिल रहा है। अर्थात यहाँ पर ऋणी जो है वो लाभ का अनुभव कर रहा है, और खासकर जब ये राशि बहुत बड़ी होगी और जब ये अवधि काफ़ी लंबी होगी तब ऋणी हर साल इस मुद्रास्फीति के प्रभाव के कारण लाभ अर्जित करता रहेगा। तो इस प्रकार से इसका सही उत्तर हो जाता है ऋणी।
अब हम कुछ और भी ऑप्शन पर अगर हम बात करें, जैसे कि बचत खाता अकाउंट रखने वाले, देखिए जब बचत खाता पर अकाउंट पर जो व्यक्ति पैसा रख रहा है, इसे ही अगर आप पलट दें, इसे समझ लीजिए कोई एक व्यक्ति है जिसने अपनी राशि बैंकों को दी है और इसमें ये राशि ले रहा है, तो ये जो व्यक्ति होगा वो लाभ नहीं बल्कि ये हानि देखता रहेगा। मात्रा तो इसे मिलेगी जो पहले वो काफ़ी अच्छी मिलेगी, लेकिन लगातार उसे कम क्रय शक्ति की मात्रा यहाँ पर मिलते रहेगी। हो सकता है कि इस राशि को वो कहीं और उपयोग में लाता तो उसकी और क्रय शक्ति बढ़ जाती। तो सही ऑप्शन हमें मिल जाता है ऑप्शन बी। अब इस प्रकार से हमने इस प्रश्न पर मुद्रास्फीति के प्रभाव संबंधित भी जानकारी देखी। अब हम बात करते हैं मुद्रास्फीति के मापन पर इस प्रश्न से। प्रश्न कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में मुद्रास्फीति के प्राकलन का सबसे प्रचलित माप है? कई जगहों पर आपको इसका उत्तर होलसेल प्राइस इंडेक्स या फिर थोक मूल्य सूचकांक दिखेगा, लेकिन इसका सही उत्तर है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स या फिर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। क्या होता है ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स? तो मुद्रास्फीति मापन का एक विधि है। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, जब भी हम मुद्रास्फीति मापन करेंगे तो किसी एक वस्तु से हम नहीं निष्कर्ष पर पहुंचेंगे, इसलिए बहुत सारे वस्तुओं का एक बास्केट बनाया जाएगा, आर्टिकल्स का बास्केट बनाया जाएगा। अगर वह सीपीआई है तो सीपीआई में लगभग 400 से अधिक वस्तुओं का बास्केट बनाया जाएगा। ये वो वस्तुएं होंगी जिनकी आर्थिक गतिविधि बहुत ज़्यादा होगा, अर्थात मांग उत्पादन इनका ज़्यादा होगा। इन सारे ही वस्तुओं का जो रिजल्टेंट वैल्यू आपको मिलेगा उसे ही आप मुद्रास्फीति कहेंगे। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स नाम से समझ में आ रहा है कि मूल्य वृद्धि कंज्यूमर एंड पर देखा जाएगा, उपभोक्ता स्तर पर, अर्थात जब वस्तु का उत्पादन हुआ तब मूल्य वृद्धि क्या हुई है उसे नहीं देखना है, थोक स्तर पर मूल्य वृद्धि क्या हुई थी वहां पर नहीं देखना है, उपभोक्ता स्तर पर मूल्य वृद्धि कितनी हुई वस्तु को उसे देखना है। क्योंकि जब हम उपभोक्ता स्तर पर वस्तु की मूल्य वृद्धि देख रहे होते हैं तब हमें यह समझ में आ जाता है कि वस्तु को उत्पादित होने के बाद उपभोक्ता तक पहुंचने के लिए जितने भी घटक उसके मूल्य वृद्धि के लिए कारक थे वो सारे ही अपने प्रभाव डाल चुके हैं। अब इसके बाद मूल्य वृद्धि का कोई भी कारक शेष नहीं रह जाता। तो इस प्रकार से कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सबसे अभी आपको एग्जैक्ट इन्फ्लेशन फिगर शो करेगा। ध्यान रखिए डब्ल्यूपीआई से भी निकाला जाता है, लेकिन जिस मापन की विधि को हम प्राथमिकता देते हैं, जिसके आधार पर मौद्रिक नीति का निर्माण किया जाता है, मुद्रास्फीति नियंत्रित किया जाता है, वह है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। साथ ही कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इसलिए और बेहतर यहाँ पर मापन है क्योंकि इसमें वस्तु और सेवाएं दोनों ही सम्मिलित होती हैं, जो कि इस सेवाओं को आप अनुपस्थित देखेंगे होलसेल प्राइस इंडेक्स पर। चलिए, इस तरीके से हमारा यह प्रश्न भी सॉल्व होता है। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न कहता है, भारत में मुद्रास्फीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? इन सारे ही कथनों पर अगर हम जाएं तो हमें अभी तक की जानकारी पर ही इसका उत्तर मिल जाएगा। ऑप्शन सी, घटा हुआ मुद्रा परिचलन अर्थात मुद्रा आपूर्ति पर बात हो रही है, मुद्रा के नियंत्रण में सहायता करता है। हमने देखा कि जब मुद्रा आपूर्ति बढ़ेगी, उस चार्ट पर जिस चार्ट को मैंने अभी यहाँ पर आपको दिखाया था कि अगर मुद्रा आपूर्ति हमने बढ़ा दिया, 600 की जगह 1200 कर दिया, लेकिन जो वस्तुओं का उत्पादन था वो कांस्टेंट था, तो हम 10 रुपये किलो चावल के जगह पर 20 रुपये देख रहे थे। अर्थात मुद्रा आपूर्ति के बढ़ जाने से जब उत्पादन कांस्टेंट रहे तो मुद्रा स्फीति होती है। अब अगर हमें नियंत्रण करना हो तो हम क्या करेंगे, उस 1200 की राशि को कम करते हुए अगर 600 रुपये तक वापस लेकर आ गए तो हमें फिर से वो चावल 10 रुपये प्रति किलोग्राम उपलब्ध होने लगेगा। अर्थात मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के लिए हमने मुद्रा आपूर्ति को या मनी के सर्कुलेशन को कम किया है और यह हमें सही ऑप्शन पर दिख जाता है। ऑप्शन सी पर घटा हुआ मुद्रा परिचलन मुद्रा स्फीति नियंत्रण में सहायता करता है। ध्यान रखिएगा, जब भी आप कहें कि मनी सप्लाई घटाने से इन्फ्लेशन कंट्रोल होगा, ये अधूरा स्टेटमेंट होगा। आप इसे कंप्लीट करने के लिए ये कहें कि जब गुड्स कांस्टेंट रहें और मनी सप्लाई आप घटाएं तो मुद्रा स्फीति भी घटेगा। जब गुड्स कांस्टेंट रहे और मुद्रा आपूर्ति अगर बढ़ाएं तो मुद्रा स्फीति बढ़ेगा। और आप इसका एक दूसरा पक्ष भी देख सकते हैं कि आर्थिक वृद्धि में इजाफा होगा। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ पर निम्नलिखित पर विचार करें। बैंक दर, खुली बाजार कार्रवाई और लोक ऋण, लोक राजस्व, उपयुक्त में से कौन सा मौद्रिक नीति का घटक है? देखिए, अब हमने जैसे ही देखा कि मुद्रास्फीति होता क्या है, प्रभाव पर प्रश्न, फिर मापन पर प्रश्न, और फिर उसके बाद अभी तक हमने ये जाना कि मुद्रास्फीति नियंत्रण करने के लिए मुद्रा आपूर्ति को घटाना चाहिए। अब ये मुद्रा आपूर्ति को घटाने की जो कार्रवाई होती है उसे मौद्रिक नीति कहा जाता है और इसे निर्धारित करती है मौद्रिक नीति समिति। तो चलिए उस पर जाने से पहले तो ये कर लें कि ये जो मुद्रा की आपूर्ति है उसे घटाने का जो प्रायोजन है वो किन कार्रवाइयों के द्वारा किया जाता है। तो इसके लिए कुछ कार्रवाइयाँ में से सबसे प्रमुख पर हम चर्चा कर लें तो प्रमुख पर सबसे पहले तो रिजर्व रेशियो या फिर आरक्षित अनुपात होता है, फिर होता है खुले बाजार की क्रिया या ओपन मार्केट ऑपरेशन, और उसके बाद आ जाएंगे रेट्स। ये आपके मुख्य यहाँ पर मात्रात्मक तरीके हैं जिससे आप इन्फ्लेशन कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए कैसे, रिजर्व रेशियो पर अगर आप जाएं तो दो प्रकार के रिजर्व रेशियो आपको मिलेंगे। एक मिलेगा कैश रिजर्व रेशियो जिसे हम कहते हैं नगद आरक्षित अनुपात। यह क्या है, तो यह कैश रिजर्व रेशियो कुछ राशि को रिजर्व में रखना होता है एनडीटीएल की प्रतिशत पर। कहां पर रखना होता है तो आरबीआई के पास रखना पड़ता है और अभी वर्तमान पर यह 4% बनाया गया है। चलिए दूसरा है एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। यह क्या है, यह भी कुछ प्रतिशत होता है एनडीटीएल का। यह बैंकों की देयताओं का व्याख्या है, इसके बारे में अभी हम डिटेल नहीं जाते हैं कि एनडीटीएल का क्या अर्थ है। बस आप ये समझ लें कि बैंकों की वह कुल देता वाली राशि जिस पर बैंक जमाकर्ता को कुछ राशि लौटाने के लिए बाध्य होती है उसे एनडीटीएल कहते हैं, और यह भी आरबीआई के द्वारा निर्धारित किया जाता है, लेकिन इसे बैंक अपने पास ही रखती हैं और अभी वर्तमान पर यह अठारह दशमलव दो पाँच प्रतिशत है। अब इसकी सहायता से मुद्रास्फीति नियंत्रण कैसे होता है, तो ज़रा हम देखते हैं कि अगर आप देखें राउंड फिगर पर अगर आप मान लें कि कोई एक बैंक है जिसके पास एनडीटीएल सौ रुपये है और उसकी जो आरक्षित अनुपात है C R R S L R वो शून्य है, और बैंकों को ये कहा जा रहा है, अगर आपने देखा शून्य है और बैंक को लगभग इस सौ रुपये में कितनी कमाई करनी है तो दस रुपये, तो बैंकों को ब्याज दर कितना रखना होगा, तो बैंकों को ब्याज दर दस प्रतिशत रखना होगा, क्योंकि इस सौ रुपये के में दस प्रतिशत यहाँ पर दस रुपये प्राप्त हो जाएगा। अब हम यहाँ पर देखें तो C R R S L R मतलब कि कुल राशि का कुछ भी जमा नहीं रखा गया है, कुछ भी आरक्षित नहीं रखा गया है, तब कुछ इस प्रकार का स्थिति हमें देखने को मिल रहा है। अब अगर हम दूसरा केस देखें जहां पर एनडीटीएल सौ है और C R R S L R zero के जगह पर पचास प्रतिशत कर दिया जाए, अर्थात सौ में से पचास प्रतिशत या पचास रुपए राशि को बचत या आरक्षित रख दिया गया है, और लेकिन प्रॉफिट तो बैंकों को उतना ही निकालना होगा क्योंकि ये वो राशि है जिसमें लौटाने के लिए बाध्य है बैंक, तो दस रुपए मान लीजिए उन्हें अभी भी चाहिए। इस स्थिति पर बैंकों को अपनी ब्याज दरें बढ़ानी पड़ेगी और वह ब्याज दरें बीस प्रतिशत हो जाएगा, क्योंकि पचास रुपए का बीस प्रतिशत जाकर तब हमें यहाँ पर क्या दिखेगा, दस रुपए आता हुआ दिखेगा। तो इसका अगर आप कंक्लूजन देखें तो कंक्लूजन ये है कि सी आर आर और एस एल आर को अगर बढ़ा दिया जाए तो हमें क्या दिखेगा कि बैंकों को अपनी ब्याज दरें बढ़ानी पड़ती हैं, और बैंकों को अगर ब्याज दरें बढ़ानी पड़ी अर्थात बाजार में उधारी की प्रवृत्ति भी गिरते हुए दिखेगी, अर्थात बाजार में मुद्रा आपूर्ति कम होने लगी, और मुद्रा आपूर्ति अगर कम होगी तो हमें पता है कि मुद्रा स्फीति नियंत्रित हो जाएगा। ये हो गया रिजर्व रेशियो के बारे में जानकारी। अब हम बात करते हैं यहाँ पर ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है। ओपन मार्केट ऑपरेशन अगर देखें तो यह ऐसी कार्रवाई होती है जिसमें गवर्नमेंट की सिक्योरिटी को बेचा और खरीदा जाएगा। जब गवर्नमेंट की सिक्योरिटी का विक्रय होगा या फिर जब इसे बेचा जाएगा, इसका क्या अर्थ है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी देकर मुद्रा आपूर्ति सरकार ने अपने तरफ खींच लिया, अर्थात बाजार में मुद्रा आपूर्ति कम हो गई और मुद्रा स्थिति नियंत्रित हो जाएगी। ये कब होगा, जब खुले बाजार पर, या फिर ये खुले बाजार अर्थ का ये है कि किसी को भी बाध्यता यहाँ पर नहीं है कि आपको करना ही होगा, लेकिन C R R S L R पर बाध्यता है बैंकों को कि कुछ राशि आपको आरक्षित रखनी होगी। ओपन मार्केट ऑपरेशन पर जब हम जाते हैं, हम देखते हैं तो यहाँ पर बाध्यता नहीं है, सरकार अपनी सिक्योरिटी देगा और उसके बदले में उधार लेगा या राशि कुछ लेगा, और अगर यह किया जाता है तो मुद्रा स्थिति नियंत्रित होगा। अगर मुद्रा आपूर्ति बढ़ानी है तो सरकारें अपनी इन गवर्नमेंट सिक्योरिटी को, इन प्रतिभूतियों को पुनः बाजार में खरीदेगी, अर्थात वह पैसे देकर अपनी सिक्योरिटी वापस लेकर आ जाएगी, अर्थात मुद्रा आपूर्ति बढ़ जाती है बाजार में, जिसमें हम देश में निवेश या उत्पादन की स्थिति बनते हुए देखते हैं। अब हम आते हैं रेट्स पर। रेट्स पर अगर आप जाएं तो सबसे पहले हम बात करते हैं बैंक रेट। बैंक रेट क्या होगा? वह इंटरेस्ट रेट जिस इंटरेस्ट रेट पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को उधार देती है दीर्घ अवधि के लिए। अब इसकी बात हम आए उसके पहले रेपो रेट भी देख लेते हैं कि रेपो रेट क्या होता है। तो रेपो रेट वह ब्याज दरें होंगी जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को उधार देगी, लेकिन अल्प अवधि के लिए। अब अगर आप यह देखें तो यह वो ब्याज दर है जिस पर बैंकें उधार ले रही हैं। अगर ये दोनों ही ब्याज दरें बढ़ा दे आरबीआई तो बैंकों को आरबीआई से जो राशि मिल रही है ये ऊंचे ब्याज दरों पर मिल रही है। ऊंचे ब्याज दरों पर मिली हुई राशि को जब बैंक उधार में आगे बढ़ाएगा तो वह भी ऊंचे ब्याज दरों पर लगाएगा, ऊंचे ब्याज दरों पर वह आगे बढ़ाएगा। और ब्याज दर अगर ऊपर बढ़ती है तो उधारी की प्रवृत्ति गिरेगी, मुद्रा आपूर्ति बाजार में कम होगी और मुद्रा स्फीति नियंत्रित होगी। यह है वो प्रमुख तरीके जिससे मौद्रिक नीति के द्वारा मुद्रा स्फीति नियंत्रित किया जाता है। अब हम आते हैं इस प्रश्न के उत्तर पर। तो प्रश्न का उत्तर कहता है जी, ऑप्शन या फिर कथन एक और कथन दो ऐसे तरीके हैं, यहां पर हमने देख लिया जो मुद्रास्फीति नियंत्रण के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। लोक ऋण, लोक राजस्व इसकी श्रेणी में नहीं आएगा क्योंकि इनसे मुद्रास्फीति पर और इजाफा होता है। इसके बारे में लास्ट वीडियो पर राजकोषीय नीति पर हमने चर्चा किया है कि कैसे सरकार जब उधार अधिक लेगी, अपने ऊपर देयता का सृजन करेगी, तब राजकोषीय घाटा या फिस्कल डेफिसिट के कारण मुद्रास्फीति और घटती नहीं है। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है मौद्रिक नीति समिति। तो अगला प्रश्न आ जाता है इस मौद्रिक नीति के कारकों के पीछे या फिर कौन है वो मौद्रिक नीति के निर्माणकर्ता। मौद्रिक नीति समिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? पहला है, यह आरबीआई की मानक बेंचमार्क ब्याज दरों का निर्धारण करती है। यह एक 12 सदस्यीय निकाय है जिसमें आरबीआई का गवर्नर शामिल है तथा प्रत्येक वर्ष इसका पुनर्गठन किया जाता है। यह केंद्रीय वित्त मंत्री के अध्यक्षता में कार्यरत करती है। देखिए 2016 में मौद्रिक नीति समिति आई जिसे उत्तरदायित्व सौंपे गए मुद्रास्फीति नियंत्रण का कि सीपीआई 4 प्लस माइनस टू परसेंटेज की मुद्रास्फीति के दर पर अर्थव्यवस्था के मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना होगा, जिसमें आइडियल स्टेज हो जाता है 4%। अब इस मौद्रिक नीति समिति पर आप अगर देखें तो कुछ सदस्यों की संख्या इसमें 6 है, 12 नहीं, और कथन यहाँ पर दूसरा गलत हो जाता है। अब ये जो 6 सदस्य हैं इसमें से 3 आरबीआई के होंगे, 3 सरकार के होंगे। 3 आरबीआई के जो सदस्य होंगे उनमें आरबीआई के गवर्नर का होना अनिवार्य है और यही गवर्नर इस मौद्रिक नीति समिति का अध्यक्ष भी होगा, इसमें वित्त मंत्री अध्यक्षता नहीं करते। अब इस पर अगर आप बात करें तो पहले की तुलना पर अभी क्या परिवर्तन हुआ है, तो परिवर्तन ये हुआ है कि मौद्रिक नीति समिति पर बहुमत के आधार पर निर्णय लिए जाएंगे।
और अगर छह सदस्य में दोनों ही तीन तीन सदस्य अगर दो पक्षों पर आ जाते हैं तो आरबीआई के गवर्नर के पास में निर्णायक मत का अधिकार होगा, जिसे आप कास्टिंग वोट कहते हैं। इस जानकारी के आधार पर हमें सही ऑप्शन मिलता है ऑप्शन ए, केवल एक। अब हम बात करते हैं कुछ वर्तमान में या फिर जो हाल ही में मौद्रिक नीति के दरें हैं, जिसे यहाँ पर डिसाइड किया जाता है मौद्रिक नीति समिति द्वारा, या फिर इसी पर आधारित प्रश्न कहता है मौद्रिक नीति समिति द्वारा वर्ष 2019-20 के पांचवें द्विमासिक मौद्रिक नीति, यह अब दिसंबर में आई थी, मौद्रिक नीति में रेपो दर कितना निर्धारित किया गया है, तो यह है ऑप्शन 5.15 प्रतिशत, पाँच दशमलव एक पाँच प्रतिशत रेपो रेट यहाँ पर निर्धारित किया गया है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, CGPSc ने इस पर आधारित प्रश्न पहले भी पूछा है और ये अभी इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है क्योंकि जब यह मौद्रिक नीति निर्धारित की गई तब इसे उम्मीद किया जा रहा था कई अर्थशास्त्रियों द्वारा कि इस मौद्रिक, इस रेपो रेट को और गिराया जाएगा, क्योंकि अभी देश में उत्पादन की स्थिति समस्या में है और अगर हम इस रेपो दर को गिराएंगे तो बैंकों की ब्याज दरें भी गिरेंगी, जिससे बाजार में निवेश बढ़ेगा और उत्पादन बढ़ेगा, जिससे हमारी गिरती हुई जीडीपी वृद्धि दर पर कुछ सकारात्मक यहाँ पर पहल देखने को मिलेगा। लेकिन आरबीआई ने उसे घटाया नहीं, बल्कि वर्तमान जो स्थिति चली आ रही थी उसे यथास्थिति बनाकर आगे बढ़ा, इसलिए ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। दूसरा यहाँ पर जो प्रश्न है कहता है आरबीआई द्वारा नगद आरक्षित अनुपात वर्तमान में कितना निर्धारित किया गया है, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया वह है चार प्रतिशत और ऑप्शन ए इसका सही बनता है। एसएलआर पर पूछा जा रहा है कि एसएलआर क्या है, तो एसएलआर पर सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 18.25 परसेंटेज। ध्यान रखिएगा जब ये आरक्षित रखे जाते हैं ये राशियां, तो नगद आरक्षित अनुपात पर कैश के रूप में या नगद के रूप में रखना अनिवार्य होता है, लेकिन एसएलआर पर यह अनिवार्यता नहीं होती, बल्कि इसमें कुछ 18.25 परसेंटेज का लिक्विड मनी यहाँ पर रखना होगा, अर्थात यहाँ पर कैश भी रखा जा सकता है, यहाँ पर गोल्ड भी रखा जा सकता है और गवर्नमेंट द्वारा अधिकृत यहाँ पर प्रतिभूतियों को भी रखा जा सकता है। बस उसकी जो वैल्यू है वो 18.25 प्रतिशत होनी चाहिए एनडीटीएल के। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है रेपो दर से बैंक दर रिवर्स रेपो दर में क्रमशः कितना अंतर होता है। ये आप देख रहे होंगे कि रेपो दर है, ये बैंक रेट है, इनके बीच में इक्वेशन कुछ इस प्रकार से होता है कि जब आप रिवर्स रेपो रेट देखें, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, वह दर जिस पर वाणिज्यिक बैंकें आरबीआई को उधार देती हैं। फिर हम देखते हैं रेपो रेट और उसके बाद अंतिम में आ जाता है हमारा बैंक रेट। इस पर अगर आप नज़र डालें तो जो भी रेपो रेट होगा उसका Minus zero point two five प्रतिशत रिवर्स रेपो रेट होगा और उसका plus zero point two five प्रतिशत बैंक रेट होगा। तभी जब मौद्रिक नीति आती है तो सिर्फ रेपो रेट को बढ़ाने घटाने से ये दोनों आपस में ही या अपने आप ही इन इक्वेशन के माध्यम से बढ़ घट जाते हैं। जैसे अगर अभी वर्तमान में रेपो दर पाँच दशमलव एक पाँच प्रतिशत है तो बैंक रेट पाँच दशमलव चार शून्य प्रतिशत हो जाएगा और रिवर्स रेपो रेट चार दशमलव नौ शून्य प्रतिशत हो जाएगा। रिवर्स रेपो रेट हमेशा रेपो रेट से कम ही होता है। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित में से कौन से मामलों में भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को नियंत्रित करता है? तो इसका परिसंपत्तियों की तरलता वो हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से लिक्विडिटी मार्केट में बढ़ानी है, नहीं बढ़ानी है। शाख विस्तार, ब्रांच का जो विस्तार होगा उसे भी, बैंकों का विलय, बैंकों को मर्ज करना, यह भी आरबीआई के नियंत्रण क्षेत्र में आता है। और बैंकों का समापन अर्थात लाइसेंस देने से लेकर लाइसेंस निरस्त करने तक की अधिकार आरबीआई के पास में देखी जाती है। अर्थात ये चारों ही मामलों पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को नियंत्रित करता है और सही ऑप्शन हो जाता है हमारा ऑप्शन डी, एक, दो, तीन और चार। चलिए इस प्रकार से हमारे मुद्रा, मुद्रास्फीति और मुद्रास्फीति के नियंत्रण संबंधित प्रश्न आप सॉल्व कर लिए हैं और इस पर आधारित जो हमने डिस्कशन किया है, ऐसी उम्मीद है कि इस टॉपिक पर से कोई भी क्वेश्चन आएगा उसका लगभग 80 से 90 प्रतिशत भाग आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। और भी क्वेश्चन इंडियन इकोनॉमी संबंधित हमारे नेक्स्ट वीडियो पर आएंगे। ऐसा उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको ज़रूर लाभ मिला होगा। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।